राधे राधे। मां बिन मायका। भाई के बहुत जिद करने पर सलीला बच्चों के साथ अपने मायके रवाना हो ली। विवेक जल्दी लेने आइएगा और हाँ, बार बार फोन कर जल्दी आने को कहते रहिएगा। सलीला क्या हो गया है तुम्हें? अनुज कब से आने की जिद कर रहा है। जा रही हो तो कुछ दिन आराम से रह कर आओ। भाई है तुम्हारा, अचानक इतनी दूरी क्यों? आराम से रहकर आऊँ? क्या कह रहे हो? तुम्हें तो बस अपनी स्वतंत्रता से मतलब है, किसी दूसरे की भावनाओं से कोई लेना देना ही नहीं। कह दिया ना, दो चार दिन बाद वापस आने की जिद करना, बस यही एक कहा मान लो। रात की ट्रेन में विवेक ने सलीला व बच्चों को बिठा दिया। ट्रेन अगले दिन सुबह हैदराबाद पहुंचने वाली थी। न जाने कितने विचार सलीला के मन में बेचैन किए हुए थे। जल्दी सोने से सुबह जल्दी होगी, इस विचार से बच्चों सो चुके बच्चे सो चुके ट्रेन ट्रेन के हर झटके से सलीला का हर बार कुछ नया सोचने लगती। ट्रेन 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 हाँ जी विवेक सोई नहीं? नहीं मेरी याद हाँ अब बाकी तो ज़िंदगी में बचा ही क्या है। सुनो, ट्रेन समय पर चल रही है, सुबह जल्दी पहुंच जाओगे। ऐसा करता हूँ, अनुज को फ़ोन कर लेने लेने कर लेना आने को कह देता हूँ। नहीं नहीं, उसकी कोई ज़रूरत नहीं, मैं कैब बुक करवा दूँ खुद करवा खुद पहुँच जाऊँगी। आप सो जाइए, सुबह घर पहुंचकर बात करते हैं। फ़ोन रखा तो मन में कई सवाल जवाब तहल तहलका मचा रहे थे। मन में पूरे समय मायके की बातें, मायके की यादें थीं। माँ की आवाज़ थी, मैंने अनुज को बोला था ये ले आओ बिटिया को, अकेले बच्चे और सामान लाना मुश्किल होगा। दुष्ट हिला भी नहीं। पहली बार थोड़ी थोड़ी आ रही है, सारे गली मोहल्लों से परिचित है वो तो। यहाँ की डॉन थी, अपने आप आ जाएगी। बातें याद कर एक हंसी सलीला के चेहरे में दौड़ गई। अनुज की शादी के बाद सब कुछ कितना बदल गया था। माँ जब लाने को कहती तो कहता, माँ आ जाएगी ना, सालों से आ रही है, फिर कौन सा बैठने से पहले मुझे फ़ोन कर लेना लेने आने को बोले बोली थी। अरे दुष्ट क्या कह रहा है, बहन है तेरी, कितनी खुशी होगी उसे अगर तू लेने गया तो। माँ अब मेरी भी जिम्मेदारियां हैं, ये लेने जाना छोड़ना, इन सब के लिए मेरे पास समय नहीं होता। जब एक शहर से दूसरे शहर आ सकती है तो स्टेशन से घर आने में क्या परेशानी है। मना कर रहा है। सलीला कितनी बार बोला पर लेने आने को तैयार नहीं। कोई बात नहीं माँ, मत कहो कहा करो, अब वो भी बच्चा नहीं है, उसकी भी शादी हो गई है।
मेरे जीते जी तो मान जाता, बाद में मैं देख बाद में मैं देखी जाती देखा जैसा रिश्ता निभाना है निभा निभाते छोड़ो ना माँ, सा क्यों बातें का बात का बतंगड़ बनाना, मैं आ जाऊंगी, अपने आप मत कहा करो उसे। न जाने कितनी बातें उसके मानस पटल पर दौड़ने लगी। जबर जबरन आंख बंद कर नींद से मुलाकात करने की कोशिश अंततः सफल हो गई। सुबह अचानक घबरा कर उठी तो देखा सही समय पर नींद खुली है। गाड़ी स्टेशन पर दौड़ रही थी। बाहर झांक कर देखा हैदराबाद लिखा था। बच्चों उठो बेटा, चलो हमें उतरना है, जल्दी करो, नीचे उतर कर कैब बुक करवा लेंगे। असलाई आंखों से बच्चे अपना अपना सामान ले खड़े हो गए। मन में सोचने लगे कि अभी तक माँ दस फोन कर देती, पता नहीं घर का माहौल कैसा होगा, जाते ही किससे सामना होगा, वो अपना सामान कौन से कमरे में रखेगी और भी न जाने क्या क्या। जैसे ही बच्चों को उदार अटैच अटैच उतार अटैची बाहर निकालने लगी, अटैची का वजन कुछ काम कम सा लगा। लाल ये मुझे दे दे, कुछ और सामान है वो ले आ। तो इतनी सुबह क्या ज़रूरत थी, पहले तो कहते कहते भी औरों को उतर उतरने दे, बाकी बातें आराम से बैठकर करना। दोनों स्टेशन को चीरते हुए बिल्कुल मौन चलते रहे। बच्चे मामा से दुनिया भर की बातें करने में लग गए। सामान कार में रख अनुज ने सलीला के लिए आगे वाली सीट का दरवाज़ा खोल दिया। कैसी है? भाई के पूछने से पूछते ही एक आंसू टपक पड़ा। मन आया कि सीने से लग लग जोर जोर से रो दें। बहुत जल्दी पूछ रहा है कैसी है, लेकिन शायद उम्र की परिपक्वता गर्दन हिला, ठीक है मैं जवाब दिया। इतनी ठंड में लेने आने के लिए क्या ज़रूरत थी, कल तक माँ लाने की जिद कर रही थी तो कहता डॉन हूँ हो जाएगी, अब इतनी चिंता क्यों, अपनी डॉन पर विश्वास नहीं रहा। छोटे मोटे शिकवे शिकायतों में घर आ गया। घुसते ही देखा इन दो सालों में काफ़ी बदल चुका था। माँ का तुलसी का परिंदा गार्डन के बीचों बीच सुंदर सी पेंटिंग से सजाया गया था। सोच रही थी कितनी बड़ी हो गई हूँ, वरना ऑटो से उतरने ही उतरते ही माँ माँ चिल्लाकर दौड़ी चली जाती थी। नज़र उठाकर घर की दहलीजें देखी, आज वहाँ कोई रौनक न थी। उस दहलीज की रौनक तो माँ हुआ करती थी। जैसे ही दरवाज़ा खोला, भाभी व बच्चों ने जोर से हल्ला मचाया, वेलकम होम. यकीनन ऐसा स्वागत इससे पहले मायके में कभी नहीं हुआ था। बच्चे भाभी ना जाने कितनी पुरानी बातें करते रहे। दी ये लीजिए आपके पसंद की अदरक वाली कड़क चाय। बच्चे भी ननिहाल आप बहुत खुश थे। बातों बातों में समय का पता ही नहीं चला। सारी खुशियां भी कोई कमी नहीं, लेकिन सलीला का मन बस एक जाने का को ढूंढ रहा था, माँ की मौजूद मौजूदगी को, उनके एहसास को भी। बिन माँ मायका कैसा हो सकता है। जैसे ही अंदर गई, बरामदे में माँ की तस्वीर लगी थी, वहीं खड़ी हो गई। आंसू को काबू में ना कर पाई तो भाभी।
के कंधे पर हाथ रखकर कहा, हम हैं ना दी, आपका मायका हमेशा पहले जैसा रहेगा। कैसे कहती हो तुम उसकी जगह कैसे ले सकती हो जो मेरे चेहरे से मेरे दिल की बात जान लेती थी। आते ही जिसके सीने से लगकर ससुराल की जो या कोई और परेशानी छू मंतर हो जाती थी। आंसू पोंछ माँ के कमरे में गई। कमरा बिल्कुल वैसा ही रखा था वह जैसा वो चाहती थी। सलीला का सामान माँ के कमरे में रखवा दिया गया था। देखते ही देखते चार पाँच दिन कहाँ बीत गए पता ही नहीं चला। बीते चंद सालों में कभी महसूस ही नहीं कर पाई थी कि भाभी के हाथ का स्वाद भी बिल्कुल माँ जैसा है। आज उनके खाने के स्वाद में माँ के हाथों का जायका था। तुम्हारी सब्जी तो बिल्कुल माँ के हाथ के जैसी बनी है। इससे पहले कभी ध्यान ही नहीं दिया। हाँ हाँ दी, सब कहते हैं माँ से ही सीखी थी, लेकिन उन्हें हर बात स्वाद में कमी लगती। मैं उनके आने पर बनाती ही नहीं थी। वैसे उनके जैसे काम का सलीका मुझे नहीं, उन्हें हर चीज़ परफेक्ट चाहिए थी। सही कह रही हो, पापा के जाने के बाद माँ पर हमारी जिम्मेदारी आ गई। इतना निर्भर रहने के बाद भी एक मजबूत किरदार निभा उन्होंने अपनी जिम्मेदारी निभाई। दी शायद जीजा जी का फ़ोन आया है। क्या बात है सलीला, मायके पहुँच पहुँच भूल गई हमें? वापस कब आ रही हो? आती हूँ जी, ये दो दिन में। भाई वहीं खड़ा था। क्यों, अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ? हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि तुझे माँ की कमी महसूस ना हो। माँ के बिन मायका होता है। भाई भाभी के साथ क्या अपनत्व में कोई कमी? कैसी बातें कर रहा है। एक बात कहूँ, ये चिंता फिक्र काश तूने माँ के सामने की होती तो उनकी उम्र दो तीन साल और बढ़ जाते। आज उनके जाने के बाद वही सब करना जो जीते जी चाहती थी, सब कुछ होते हुए भी निष्फिक्र थी। या हम सब मौजूदा हालात जी रहे होते हैं तो कभी अपने अधिकार के लिए, कभी विचार ना मिल पाने के कारण और कभी माँ बाप की बातों को टोक समझ उस उपस्थिति के साथ सामंजस्य नहीं बैठा पाते। लगता था जब मैं काम खुद कर रहा हूँ तो माँ बार बार बोलकर क्यों टोक रही है। आज समझ आता है वो अपनी चिंता थी, उनको उसकी चिंता थी और चिंता में छुपा प्यार। हम बड़े हो गए थे पर शायद उसके लिए तो बच्चे ही थे। ये सब उनके जाने के बाद समझ आया। लेकिन तू है ना बिल्कुल माँ जैसी। सलीला को अजय की बातों में सच का आईना दिख रहा था। पूरे दिन मन भ, मन भारी था। देखते ही देखते पंद्रह दिन बीत गए। मायके की हर चीज़ में माँ की मौजूदगी आज भी थी। कल रवानगी थी, शायद इसलिए मन बुझा बुझा था। सब देर रात तक बातचीत करते रहे। अचानक भाभी को याद आया, अरे दी, माँ माँ के कमरे में उनका एक बक्सा रखा है, वो शायद उनका सबसे अजीज बक्सा था। ये उसकी चाबी है, मैं चाहती हूँ आप उसे खोलें।
ऐसा क्यों? माँ की हर चीज़ पर तुम्हारा अधिकार है। जब हमने किसी चीज़ के लिए कभी कुछ नहीं कहा तो आज ये संदूक और उसकी चाबी दी। माँ, आप हमेशा कहती थी इस इसके पूंजी इसमें पूंजी है। मेरे बाद एक सलीला ही है जो इसकी कीमत समझ सकती है। बुरा मत मानिएगा। अच्छा हो इसे आप ही खोलें। कांपते हुए हाथों से सलीला ने बक्सा खोला। दुनिया भर की कतरनों में भरा बक्सा ऊपर से सब हटाती चली गई। पापा का कुर्ता पजामा रखा था। खादी का कुर्ता देख ले आया इस बार बारी, इस बार खादी का कुर्ता संभाल कर रख, अजय के जन्मदिन में पहनूंगा। दुनिया आगे बढ़ रही है, लोग कोट पहनते हैं और आप हद करते हो जी। पूजा पाठ थोड़ी है, लेकिन अजय के जन्मदिन का अरमान मन में दबाए पापा एक दुर्घटना का शिकार हो गए। सब कुछ यहीं छोड़ कर चले गए। शायद माँ के लिए पापा की पसंद का कुर्ता उस दिन से बेहद अजीज हो गया था। नीचे देखा तो भाई के मुंडन जे मुंडन के कपड़े मुंडन के कपड़े अन्नप्राशन के कपड़े रखे थे। एक हर चीज़ माँ की ममता से ओत प्रोत थी। अचानक हाथ में वो गुड़िया आ गई जो सलीला कभी जिद करके लाई थी। सलीला अब जिद की दो चाटा लगाने वाला है। माँ दिलो माँ दिला दो ना वो गुड़िया। दिमाग खराब है तेरा, इतनी महंगी गुड़िया कुछ और ले लो बेटा, थोड़े दिन बाद तू इसकी तरफ झांकेगी भी नहीं। लेकिन सलीला पर तो निप्पल वाली बड़ी सी गुड़िया का भूत सवार था। लाकर थोड़े दिन खेल उसे पटक दिया, पर माँ ने उसे हमेशा ये कहे संभाल कि तेरी बेटी को दूंगी। कितनी ऐसी यादें उस संदूक में कैद थी जो शायद एक माँ के लिए बहुत खास थी। भाभी क्या ये संदूक मैं? हाँ दी हाँ, इसकी कीमत आपसे ज़्यादा कोई नहीं समझ सकता। देर रात तक बात कर सब सो गए। सलीला मृदम मृदम रोशनी मध्यम रोशनी में दीवार पर लगी माँ की तस्वीर को देखती रही। कहाँ चली गई माँ? सब कुछ होते हुए भी तुम्हारी कमी क्यों पूरी नहीं कर सकता? पलक झपकते ही माँ साथ थी। सलीला सारा सामान रख लिया ना? ये देख, ये साड़ी साड़ी तेरे लिए रखी थी, रख ले इसे। माँ ये तो तुम्हें मामा ने दी थी, तुम तुम पहनना। नहीं मैं पहनूं या तू ही तू एक ही बात है, मैं पहनूं या तू। या ये रंग कहाँ पहनती हूँ, इसी दिन तेरे लिए रख दी थी, ये ले अचार की शीशी भी रख। माँ भाभी क्या कहेंगी? कोई कुछ नहीं कहेगा। मैं ये मैंने चुपचाप तेरे पसंद की डालकर रख दी थी, रख ले बैग में। सुबह विदाई थी। चुपके से पर्स निकाल कर रुमाल में लगी गांठ खोलने लगी और कुछ पैसे निकाल बिटिया के हाथ में रख दिए। ये क्यों माँ इतना कुछ दे तो दिया, मेरा आशीर्वाद है ते बेटा। अभी पापा होते तो बिना कहे कितना कुछ करते। चल जल्दी कर, कुछ खाए बिना घर से नहीं निकल निकलने दूंगी। ससुराल में ऊंच नीच हो तो बात नहीं, बात वही दबा देना, कुछ रह, कुछ खुश रहना। और इतना कह माँ ने प्यार भरी झप्पी दे दी। सलीला सल, सलीला सोती रहे, रहेगी, ट्रेन का टाइम हो गया है। हाँ माँ कह जैसे ही आँख खोली भाभी सामने खड़ी थी। मन में आया कह दे क्यों उठाया, भाभी माँ के माँ के सानिध्य में थी। फटाफट उठ तैयार हुई। भाभी ने नाश्ता करवा दिया, विदा किया। भाभी ने पीछे खड़ा, भाभी पीछे खड़ी थी। दी आती रहना, जल्दी जल्दी आना। सीने से लग दोनों के आंसू छलक पड़े। कभी पराया मत समझना, तेरे मायके में तेरा सम्मान हमेशा इसी तरह होगा। ये भाई, ये एक भाई का वादा है। मुस्कुरा कर माँ की फोटो को प्रणाम कर जाने लगी। जा जा रही हूँ माँ, आज मेरे बगैर मायका क्या होता है ये जान लिया। तुम सिर्फ आँखों से दूर हुई हो, तुम्हारी मौजूदगी तो मायका शब्द में है। पर घर पहुँच गुमसुम बैठी थी। क्या मैडम तुम दो चार दिन में आने वाली थी, भाई के मोह से बंद कर रह गई। खूब आओ भगत कर दी भाई ने, सारे गिले शिकवे लगता है दूर हो गए। तुम तो जाने के पहले घबरा रही थी, कैसा लगा माँ बिन मायका? आंखों से आंसू लिए भरे गले से बोली, माँ बिन मायका नहीं होता। उसकी मनुहार, डांट, प्यार सब अपने आप में अनूठा होता है। उसका गले लगाना, उसकी बातों में अपना बचपन जी लेना, अपने बच्चे की पसंद नापसंद सब मायके में माँ पूरा करती है। बेशक आज अजय ने पूरी कोशिश की उनकी कमी न खले, लेकिन वही बातें ये एहसास करा गई कि कल तक कुछ भी बोल देने वाला, लाड़ लाड़ झगड़ अपना प्यार जताने वाला भाई आज जिम्मेदारियों में बंद मुझसे कितना दूर हो गया है। जिन बातों के लिए माँ ताने देती थी फिर भी वो उन्हें पूरा नहीं करता था, आज उन्हीं सब बातों का ख्याल रख जानती हूँ वो अपनी जिम्मेदारियाँ निभा रहा था। माँ ने जाने से मेरा भाई दूर हो गया, उसकी जगह एक जिम्मेदार पति, पिता और रिश्ता निभाने वाला भाई खड़ा था। आंसू पोंछ बोली, माँ बिन मायका कैसा जी, माँ बिन मायके की कल्पना करने से भी रूह कांपती है। आते आते कह रहा था जल्दी आना, यही तो मायके की दूरी का आभास हुआ। पहले मन में जाने की एक उत्सुकता थी। माँ हर घड़ी कहती लाडो कब आ रही है। सच है विवेक, मायके में चाहे कितना भी आपका इंतजार हो पर माँ बिन मायका मायका नहीं होता। भारी मन से उठ चली गई अपनी लाडो मायके का सुख देने।